नमस्कार खबरान देश बिलोटेंच तो अड़ा स्वागत है मैं हाँ कुसुन सोनियां सब्तो पहला चोण मिया खबरा पार्ती पुलाड खोज संगठन इस्टो ने जी एस अलबी अफ बारा नविगेशन उपग्रयानू सफलता पूरण लॉंच करके एतिहास रच्छा उपग्रयदाओ देश निगरान नी अति नाविगेशन समरत्था परदान कारदाए परदान मंत्री नुएंदर मोदी ने असाम दी पहली वंदे पारत एक्सप्रेस ट्रेन नूचंडी दिखा के रवाना कीता केंद सरकारदे नौ साल पूरे होणते देश परविच केंदरी मंत्रियां वलनों प्रेस कांफरंसां सरकारदिया नीतिया अति प्रापतियानों लोकां तक पहुंचाण गे अते प्रवीन कुमार श्रीवास्तव ने केंदरी विजिलेंस कमिशनर वाजों सौच चुकी तेहुन खबरां विस्तार नार पार्ति पुलाड खोज संगठन निसरों नी आज एक वार फेर ओस विले एतिहास रचिया जद GS-LVF-12 नेविगेशन उपग्रयानों सफलता पूर्वक लॉंच कीता गया श्रीहरीकोटा देश तीश तवन पुलाड के इंदर दे दूजे लॉंच पैड़तों ये रॉकेट आज दस वाच के बताली मिनिट थे पुलाड विच दाग्या गया तक्रीबन 2222 किलो वजन दा एनस वी एक जियो स्टेशनरी सर्टेलाइट निगरानी उपग्रया तानात करन ले त्यार की ताख्याए ए दूजी पेड़ी दा पहला उपग्रया जिस दी कल्पना पार्ती पुलाड लडी दी निगरानी करन ली कीती गई है ए देश विच्छी त्यार कीता गया नेविगेटर है इस दाओ देश निगरानी आते नेविगेशन सम्रथा परदान करना आए तुड़े दा इस मौके पार्ती पुलाड खोज संगठन दे मुखी डॉक्टर S. सोमनाथ ने अपने संबोधन विच इस सैटेलाइट अते इस रोदिया प्राप्तियां बारे दस्या उन्हा क्या कि पुलाड दी दुनिया वेच एक होर वड़ी सफलता है इस सैटेलाइट पहला न तो पुलाड पुरेट इन वदाइटिती प्रदान मंत्री नुरेंजर मोधी ने अज वीडियो कंफरेंसिंग राही असाम दी पहली वंदे पारत एक्सप्रस ट्रेन नू हरी चंडी दिखा के रवाना कीता ए ट्रेन गुहाटी अते न्यू जल्पे गुडी विचाले चलाई जा रही है ए रोजानना स्वेरे साढ़ चार वजे गुहाटी तों चल के न्यू जल्पे गुडी रात साढ़े दस बजे पुझेगी मंगलबार नू चाड़ी के बाकि सारा हफता ए गड़ी चल लेगी इस नाड यात्रियांदा सफर होर आसान हो जावेगा इस नाड सफर वेच एक कंटे दी बचत होवेगी इस पारत विच बढ़ी पहली वंदेपारत एक्सप्रेस ट्रेन मल गई है इस तो इलावा पच्छम बंगाल नाड एस एलाके नू जोड़नवाडी तीजी वंदेपारत गड़ी है इस दिनार ही असाम अतिमे गाल्या विच लगपग सवा 400 किलमेटर ट्रैक ते बिजली करंदा काम पूरा हो गया है इंफ्रास्ट्रक्टर सब के लिए हैं समान रूप से हैं बिना भेदभाव के हैं और इसलिए ये इन्फ्रास्ट्रक्टर निर्मान भी एक तरह से सच्चा सामाजिक न्याय है सच्चा सेक्चुलरिजम है भाईयों और भेणों इन्फ्रास्ट्रक्टर निर्मान के इस काम का सबसे अजिक लाब अगर किसी को हुआ है तो वो पुर्वी और उत्तर पुर्वी भारत है केंद्र विच मोधी सरकार्दे नौ साल पूरे होंटे सरकार्दियां प्राप्तियानों दसरली आज देश पर विच केंद्री मंत्री प्रेस कांफरेंस सांग कारनगे इस तो इलाबा कल 3 मैत शुरू होंट वाला विशेश संपर्क अभियान ती जोन तक चलेगा इस दुरान जिला मंडल शक्ति केंद्र आते बूत पद्रांते विशेश तोरते प्रोग्राम करवाए जानगे सरकार्दे 9 वरे पूरे होंटे कती मैनों अज मेर वेच एक वड़ी रैली होवेगी इस अभियान दा मकसद मोधी सरकार्दिया नीतिया अते प्राप्तियानों लोकां तक पहुंच ओनाए इस दुरान बेज़ेपी दे वड़े नेता रैली नू संबोधन करनगे आज संजुक्त राष्टर शांती सेना दे स्थापना दीप जत्तर मी वरे गांड है सेना दे मुखी जनरल मनोज पांडे ने आज संजुक्त राष्टर शांती सेना देवस्ते संगर्ष खेतरा मेंच शहीद होए पार्ती फौजियानों सन्मानित की था कांगो तो लाइबेरिया तक लाके दखन सुडान तक पारत ने एकवंजा तुवाद सिन्जुक्त राष्टर शांती मिश्णा विच शांती साना दिरूप विच तेन लग तुवाद फोजियानू तैनाद कीताई इस मौके पारत दे विदेश मेंतरी डॉक्टर एसज़ा शरंकर ने सिन्जुक्त राष्टर शांती साना दे अंतराष्टरी दिवस्ते दुनिया पार दे सिंजोक्त राष्टर शांती सैनिकां दे साहस समर्पन आते वचन बदताले सलाम कीताई एस दुरान थल सैना मुखी जनरल मनुज पांडे अते सिंजोक्त राष्टर ते विदेश मंत्रल दे नुमायन दियाने नमी दिल्ली स्थित कौमी जंगी यादगार ते फुल मलामा चड़ाके शिर्दांजली पेट कीती राष्टरपती द्रापदी मुर्मो ने आज जिन नमी दिल्ली वेच सेन्ट्रल विजिलन्स कमिशन दे कमिशनर परवीन कुमार श्रिवास्तम नू ओद्धे अते पेद गुप्त रक्खनली सौन चुकाई इस मौक्यो पराष्टरपती जगदीप तंखड परदान मंत्री नुरेंदर मोधी कई काबिनेट मंत्री आते प्रशासनेक सेवावा नार जोडियां उगियां शक्सियत तावी हाजर सान पारत पाकिस्तान सरहाद ते अमरसर जिले देत नो एकुर्द पेंड़ दे इलाके वेच बीती रात फेर सरहाद पारों आएक ड्रोन नू सीमा सुरख्या बल दे जवाना ने गोडियां रहीं डेगलिया इस मौके वड़ी मातरा विच नशीले पदार्थां दा पर या एक बैग मिलया जस्तनू स्तरहद पारों पारत पेज्या चार्या सी इस बैग विच दो किलोग 900 ग्राम दी नशीले पदारत ने जोड़े दी कुंडी नाल ड्रोन नाल जोड़िया होया सी फाजल का दे पारत पाकिस्तान नेडे वसे पेंड मोहार सोना विच सरकारी हाई स्कूल नू अपग्रेड करन दी मांगनू लाएके पिछले चार दिना तों स्थानक स्कूल दे बच्चे आते लोग स्कूल नू ताला लगा के तरने ते बैठेने आज तरने दा पांजमा देने लोगांदा केना है कि पिछली सरकार दुरान स्कूल नू अपग्रेड कीता गया आते 59 बच्चे आंदे दाखले भी होया पर उन सरकार क्या रही है कि ए स्कूल अपग्रेड नहीं है लोगांदा केना है कि जिननी देर तक स्कूल अपग्रेड आज दोद्द दोए नहीं तरना साधा वदो तक चले जादा साधा स्कूल अफ ग्रेट नी नी ओन्द जाक्त नी लग दिया साधा धर न देन पर रात जारी रहे लें साधे अज कले महारसों ने दी हालते नहीं हैं तो उसी फोई पुर तो लग जो तेह बोर तक ते जड़े बार्डर बैल्ट दे पेंड जिनने भी हो ते तुसी आवदा जाके चाक्त भी कर सकनो हो ते सिख्या वरगी चीज जड़ी नहीं दिती जारी सिरकार वलो जड़ी पहल स्थार्णाज करावां गया कि यार्वी दियां कराशना सी शुरू करांगी सन्हों तो बहुत परशानी हो रही है सब्सक्राइब दूर पहने नेड़े पिंड हॉन करके कोई सहुलत भी नहीं है एगी है ते सड़क होनी बनिया कुछ दिन पहलना दिगाला एक उड़ी साधा स्कूल दे प्रिंसिपल विकास ग्रोवर दा केनाएं कि पिछले साल पंजाब दे कई स्कूला नू अपक्रेड करन दी लिस्ट जारी होई सी जिस्वे चेस्पेंट दे स्कूल दा नावी शामल सी परहुन सरकार वलों जारी हुकमा अनुसार ही विद्यार्थियंदा दा किता चाफिका पुर्ष जूनियर एशिया कप 2003 विच मौजूदा चैंपियन पारत ने कल ओमान दे सलाला विच अपने पूल एद आखरी मैच विच थाईलैंड नू स्तारा सिफर नाल हरा के शान दार परदशन कीता इस जतनाल पारती जूनियर होकी टीम ने पुर्ष जू अंका नाल पूल एदे सिखरती रहाई पारत ने अपने शुरुवाती दो मैच विच चीनी ताईपे अते जपान उहरायाई तिया अपने आखरी मैच विच पाकिस्तान ने एक-एक मैच नाल ड्रॉरी हाई खिताबी मैच बोधवार नू खेड़या चाणाई एज नाली ब